नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपसे पूजा में चढ़ाए जाने वाले विशेष सामग्री अक्षत के बारे में बात करूंगी। अक्षत क्या होता है, पूजा में अक्षत का महत्व, भगवान को अक्षत क्यों चढ़ाया जाता है, किस देवता को अक्षत नहीं चढ़ाई जाती, किस रंग का अक्षत किस देवी देवताओं को चढ़ाना चाहिए और अक्षत चढ़ाते समय हमें किस किस बात का ध्यान रखना चाहिए और सावधानी बरतनी चाहिए, सभी जानकारियाँ आपको दूंगी। बस आप हमारे साथ जुड़े रहें और हमारी पूरी वीडियो देखें ताकि आपको अक्षत की संपूर्ण जानकारी मिल सके। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे और अपने Shiv Parivaar चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरा और आपका परिवार बड़ा हो सके। दोस्तों, अक्षत पूर्णता का प्रतीक है, यानी जो खंडित ना हो, जिसका एक दाना भी टूटा ना हो, इसलिए पूजा में इसे चढ़ाने का भी मतलब यही होता है कि हमारी पूजा इस अक्षत की तरह पूर्ण हो। अन्न में चावल को सर्वश्रेष्ठ माना जाता है, इसलिए चावल को देवान्न भी कहा जाता है। किसी भी पूजा में हल्दी कुमकुम, रोली सिंदूर, फूल चंदन, गुलाल प्रसाद आदि सामग्री के साथ ही अक्षत भी चढ़ाए जाते हैं। अक्षत अरवा चावल से बनता है। आप बाजार से चावल लाएं, थोड़ा मोटा ही हो तो अच्छा है। फिर उसमें से जो टूटे चावल है उसको बीन कर हटा लें। चावल को तीन बार धोएं। अगर धोना संभव नहीं है तो तीन बार गंगाजल चावल पर छींटकर सूखे कपड़े से पोंछ लें। फिर गीले चावल को ही तीन हिस्सों में बांट लें। एक हिस्सा सफ़ेद ही रहने दें, दूसरे में हल्दी लगाएं और तीसरे में कुमकुम। फिर इसे सुखाकर तीन अलग-अलग डब्बों में रख लें। आपका अक्षत तैयार हो गया। आप इसे प्रतिदिन पूजा में इस्तेमाल करें। माना जाता है कि यदि अक्षत जिस पूजा में प्रयोग होता है और उस पूजा में कुछ अन्य चीज़ें चूकवश छूट जाएं तो अक्षत के चढ़ाने से वह भूल माफ़ मानी जाती है।
कई बार ऐसा होता है कि कुछ चीज़ें कई देवताएं और देवियों को नहीं चढ़ाया जाता है, जैसे तुलसी जी को कुमकुम, गणेश जी को तुलसी, शिव जी को हल्दी, दुर्गा जी को दुर्वा नहीं चढ़ाई जाती है। लेकिन अक्षत ऐसी महत्वपूर्ण पूजन सामग्री है जिसे विष्णु भगवान को छोड़कर सभी देवी देवताओं को चढ़ाया जाता है। चावल के कुछ दाने का प्रयोग आपके घर में सुख, शांति और धन समृद्धि सब कुछ दे सकता है। ज़्यादा नहीं तो सिर्फ पाँच दाना अक्षत आप रोज़ ईश्वर को अर्पण करें। माँ अन्नपूर्णा को चावल के ढेर पे रखें, फिर देखें माँ लक्ष्मी कैसे आपके घर में अन्य धन के साथ आगमन करेंगी। शिवलिंग पर सफ़ेद चावल चढ़ाने से बाबा भोलेनाथ बहुत प्रसन्न होते हैं। अक्षत चढ़ाने से शिवजी धन धन वैभव और सम्मान प्रदान करते हैं। रंगोली या चौक बनाते समय गेहूं के आटे के साथ चावल का आटा भी प्रयोग करें। अपने इष्ट देव के नाम से भी अक्षत का चढ़ावा जरूर चढ़ाया करें। मान्यता है कि एकादशी के दिन माँ लक्ष्मी को अक्षत नहीं चढ़ानी चाहिए, क्योंकि माँ लक्ष्मी उस दिन एकादशी का व्रत करती हैं। चढ़ाए हुए अक्षत को चिड़ियों को खाने के लिए दे दें। सफ़ेद अक्षत आप शिवलिंग पर या शंकर जी के मूर्ति पर चढ़ाएं। लाल अक्षत सभी देवियों को चढ़ाएं और पीले अक्षत आप सभी देवताओं को चढ़ा सकते हैं, विष्णु भगवान को छोड़कर। फिर आप खुद देखेंगे कैसे आपके जीवन में खुशियाँ, सुख समृद्धि, मान सम्मान, धन लक्ष्मी अस्थायी रूप से निवास करती हैं। अगर मेरा यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ ज़रूर लिखें। धन्यवाद, शुक्रिया।